नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के मार्केट एनालिसिस वीडियो में। तो देख लेते हैं यहाँ पे कल के लिए कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। देखो सबसे पहले यहाँ पे जो चीज़ आ जाती है वो आ जाती है भाई nifty fifty. आज का दिन बढ़िया था भाई, यहाँ पे बहुत बढ़िया बढ़िया ट्रेड अपने को मिले। ये डाउन साइड का ट्रेड बहुत अच्छा था। फिर एक ये एंट्री थी, हालांकि ये टारगेट पे एक स्कैल्प के लिए प्लान किया था, चली गई थी, पर तुरंत क्विकली ये रिवर्स हो गई, तो यहाँ पे पैसा नहीं बन पाया। और मेरा दस पॉइंट का एस एल हो गया था, जिसने पहले से टारगेट सेट रखा होगा भाई यहाँ पे उसका पैसा बन गया होगा यहाँ पे। उसके बाद में समवेयर अराउंड ये एक ट्रेड थी वो बढ़िया थी। बैंक निफ्टी में भी काफ़ी अच्छा ट्रेड मिला था ट्रेड लाइन के ब्रेकआउट पे, और फिर निफ्टी में एक बहुत बेहतरीन ट्रेड था। और यहाँ पे समवेयर अराउंड जो ये भाई आ, था तेईस हज़ार छह सौ का कॉल, इसके अंदर ऑलमोस्ट प्रीमियम भाई यहाँ पे हम प्लान करने वाले थे, जिसने यहाँ रनिंग में भी प्लान किया होगा, तो यहाँ पे अच्छा खासा भाई डबल वाला मोमेंटम यहाँ मिल गया था, तो बहुत अच्छा दिन था। बाकी एस एल थे पर वो बहुत ही ज़्यादा छोटे थे, जैसे समवेयर अराउंड यहाँ पे एक तीन पॉइंट का एस एल था, बैंक निफ्टी में एक दस पॉइंट का एस एल था, तो वेरी स्मॉल एस एल और टारगेट्स बढ़िया थे, तो काफ़ी अच्छा दिन गया। यहाँ पे देखोगे nifty fifty में तो उसने पैटर्न को कंटिन्यू किया और आज भी इस ट्रेड लाइन से सपोर्ट ले लिया। अभी क्या दिख रहा है भाई, कल के दिन में अगर देखेंगे यहाँ पे इनडिसिसिवनेस कंटिन्यूस दिखा रहा है भाई मार्केट। अगर यहाँ कहीं खुल जाता है फ्लैट और ये सारे लेवल्स को निकालता है, देखो इस स्विंग पे काफी सपोर्ट लिया है तेईस हज़ार पाँच सौ बत्तीस वगैरह, यहाँ कहीं इसको निकालता है तो तेईस हज़ार पाँच सौ के लिए एक स्कैल्प करेंगे, तेईस हज़ार पाँच सौ चार सौ नब्बे उस सब लेवल के लिए ये ट्रेड लाइन को टच करने के लिए मार्केट आएगा। तो पहला एक स्कैल्प ये हो सकता है। ट्रेड लाइन के नीचे अगर ये बढ़िया क्लोजिंग देता हुआ दिखे है ना भाई, है ना तेईस हज़ार पाँच सौ और ट्रेड लाइन के नीचे क्लोज देता हुआ दिखे, एक टारगेट ये रखेंगे, सेकंड टारगेट यहाँ पर रखेंगे, फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट और थर्ड टारगेट, उस तरीके से प्लान करेंगे। जो ये स्विंग्स है उनको टेस्ट करने के लिए मार्केट आ सकता है। और ट्रेड का ट्रेड लाइन के नीचे अगर कोई बढ़िया क्लोजिंग अगर ये दे देता है ना, तो फिर भाई पूरे दिन एक डाउन ट्रेंड में आ सकता है, क्योंकि कंटिन्यूस अप ट्रेंड में जा रहा है मार्केट, और फिर ये ट्रेंड चेंज वाला भाई यहाँ पे काम हो जाएगा। तो जब तक यहाँ से ये ट्रेड लाइन नहीं टूटती है तब तक बहुत ज़्यादा मेजर सेलिंग नहीं देखेंगे। हो क्या रहा है भाई, गैप अप खुलता है मार्केट, नीचे आता है, फिर यू टर्न करके पूरे दिन में वापस उसी लेवल पर जाने की कोशिश करता है, और फिर समवेयर अराउंड यहाँ पे यहाँ पे कहीं क्लोज देने की कोशिश कर रहा है मार्केट। तो कंटिन्यूस अप मोमेंटम में जा रहा है, जहां खुल रहा है उसको क्रॉस नहीं कर पा रहा है वहीं तक जाके, और फिर यहीं इसी एरिया में अगर क्रॉस करता भी है तो सेलिंग आती है और इसके नीचे वही रेड कैंडल बना के क्लोज कर दे रहा है। तो कंटिन्यूस ये हो रहा है। कल भी गैप अप खुलता है, पहला मोमेंटम देखिए डाउन साइड। और अगर भाई आ, सबसे इंटरेस्टिंग सिनेरियो क्या हो सकता है गैप अप के केस में, तो वही सारे लेवल्स देखेंगे, जब तक यू टर्न नहीं करता तब तक बाइंग सोच नहीं सकते। अगर भाई सबसे इंटरेस्टिंग केस क्या हो सकता है कि बड़ा गैप डाउन कहीं हो जाए यहाँ पे, उस केस में क्या होगा कि ये ट्रेड लाइन टूटने पे ना तो फिर एक ट्रेंडिंग मार्केट फ्राइडे के दिन मिल सकता है अपने को, और बड़े टारगेट्स यहाँ आके आपको मिल सकते हैं भाई चार सौ ग्यारह, तीन सौ भाई तीस, ये सारे लेवल्स नीचे की तरफ दिख सकते हैं। तो वो एक इंटरेस्टिंग सिनेरियो हो सकता है। अगर बड़ा गैप डाउन यहाँ पे हुआ तो नीचे की तरफ आपको मार्केट देखने को मिल जाएगा। बाकी निफ्टी में इसके अलावा कुछ खास ट्रेड करने को मेरे को दिख नहीं रहा है। बैंक निफ्टी की देखेंगे भाई, बाइंग के हिसाब से अच्छा सिनेरियो यहाँ पे बैंक निफ्टी में दिख रहा है। बैंक निफ्टी अब अगर देखोगे तो यहाँ पे आज के दिन में भी यहाँ पे हमने कई ट्रेड लिए थे। देखो ये वाला ट्रेड बहुत बढ़िया था, ये वाला इतना खास नहीं था, बस बैंक निफ्टी में तीन ट्रेड थे, एक दो तीन। ये वाला मैं जो बोल रहा था दस पॉइंट का एस एल वो वाला। इसके अलावा भाई ये डाउन साइड में ये एक ट्रेड हम ले सकते थे, बढ़िया इनसाइड कैंडल स्ट्रक्चर बना था, ये देखो आप। पर ये बैंक निफ्टी को भाई हम छोड़ के और निफ्टी में भाई नीचे का प्लान कर रहे थे। जो मैं बता रहा था आपको भाई निफ्टी में एक क्विक इतना सा स्कैल्प मिला था कि भाई वहां पे मौका भी नहीं था। जब वो निफ्टी रिवर्स कर रहा था ना, बैंक निफ्टी इतना बड़ा ट्रेड दिया था ये, तो बैंक निफ्टी छोड़ के, क्योंकि बैंक निफ्टी की एक्सपायरी नहीं थी, निफ्टी की थी, मेरे को लगा कि निफ्टी में एक बड़ा मोमेंटम हाथ आ सकता है, तो वहां पे कुछ पैसा मिला नहीं। अगर सेम ट्रेड बैंक निफ्टी में ली जाती तो एक बहुत अच्छा पैसा यहाँ पे मिल सकता था, जो हमने मिस आउट कर दिया यहाँ पे भाई, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ निफ्टी के वजह से। चलो कोई दिक्कत नहीं है, कल देखेंगे, कल सेंसेक्स की एक्सपायरी है, वहां पे क्या बन सकता है। तो यहाँ पे प्लान क्या दिख रहा है, यहाँ पे भाई देखो सिंपल है, इस एरिया में कहीं खुलता है फ्लैट ऑलमोस्ट, तो यहाँ पे जब तक ये स्विंग नहीं निकालता है इक्यावन हज़ार पाँच सौ छियासी वगैरह, तब तक कोई बड़ी मेजर सेलिंग नहीं आ सकती। इसके नीचे भाई सीधा पहले है ना fifty one thousand five hundred का लेवल जो है वहां आएगा, वहां से भी ब्रेक करता है तो फिर नीचे बड़ा टारगेट मिल सकता है fifty one thousand three forty. ये सारे लेवल्स है ना, ये डाउन साइड में एक आपको मौका मिल सकता है। पहला टारगेट एक छोटा रखेंगे स्कैल्प के लिए, क्योंकि पाँच सौ एक राउंड लेवल है, वहां पर थोड़ा रही रेस्ट ले सकता है। अगर फ्लैट खुल के ऊपर की तरफ क्रॉस कर रहा है, सीधा सीधा भाई यहां से बावन हजार का टारगेट एम करेंगे पहला टारगेट, और बावन हजार के ऊपर निकल रहा है भाई बड़ा बाइंग यहाँ पे फिर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे अच्छा भाई बावन हजार पाँच सौ ये सारे टारगेट्स भी देखने को मिल सकते हैं। मेजर अपसेट कब हो सकता है, यहाँ पे भाई बड़ा गैप डाउन वगैरह कहीं खुल जाए तो फिर भाई है ना सीधा भाई यहाँ पे प्राइस एक्शन देख के पाँच सौ का लेवल अगर तोड़ रहा है, प्राइस एक्शन बना रहा है, तो नीचे की तरफ ट्रेड करेंगे, वो एक मेजर अपसेट हो सकता है और बढ़िया बड़ा डाउन साइड यहाँ से आ सकता है। पहला ये टारगेट अगर ब्रेक हुआ तो फिर भाई नीचे बहुत बड़ा डाउन साइड आएगा, कम से कम तीन सौ पॉइंट का ये एक और भाई है ना टारगेट आपको मिल सकता है जिसमें अच्छा पैसा बन सकता है। तो भाई गैप डाउन का केस सबसे बढ़िया है। गैप अप वगैरह के केस में गैप फिल करके जब तक यू टर्न नहीं मारता कोई मेजर बाइंग आप देख नहीं सकते हो। तो ये इस तरीके से फंसा हुआ है अभी मार्केट, थोड़ा क्वांटिटी को कम रखना है। एक दिन बस बैंक निफ्टी ने अच्छा मोमेंटम दिया, फिर मार्केट वही सुस्तता के अंदर आ गया है। यहाँ पे अगर सेंसेक्स भी देखोगे भाई सिमिलर केस आपको सेंसेक्स में दिख रहा है, नीचे से एक ट्रेड लाइन आ रही है, यहाँ पे ऊपर से एक ट्रेड लाइन आ रही है, और स्क्वीज मोमेंटम आपको सीधा सीधा यहाँ पे भाई सेंसेक्स में दिख रहा होगा। तो स्क्वीज मोमेंटम से जैसे ही यहाँ से बाहर निकलता है, गैप डाउन खुलता है तो इसके बीच में रहेगा, ट्रेड लाइन तोड़ता है, पहला टारगेट, दूसरा टारगेट ये, ठीक है। आ, मैं लगा देता हूँ, मार्क कर देता हूँ, यहाँ से ब्रेक करेगा फर्स्ट टारगेट यहाँ पे कहीं पे दिख रहा है, इस लेवल्स के नीचे निकलेगा। सेकंड टारगेट ये एरिया के अंदर कहीं दिख रहा है, तो काफ़ी बड़ा डाउन साइड फिर आ सकता है, ऑलमोस्ट सतहत्तर हज़ार का लेवल टेस्ट करने आ सकता है। अगर एक बार सतहत्तर हज़ार और ये ट्रेड लाइन तोड़ा तो सतहत्तर हज़ार दो सौ पहला टारगेट, दो सौ ब्रेक करने पे सेवेंटी सेवन थाउजेंड का टारगेट। सेंसेक्स के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, अगर ट्रेंडिंग हुआ तो एक दो कैंडल में ही यहाँ पे पहुंच जाएगा वो, तो ये एक बढ़िया मार्केट हो सकता है। ऊपर की तरफ भाई अगर देखेंगे तो ऊपर की तरफ बैंक निफ्टी में बाइंग करोगे ज़्यादा बेटर अपॉर्चुनिटी मिल सकती है।
ऊपर की तरफ ये वाला स्विंग निकालता है, ये टारगेट आ सकता है। इसके ऊपर खुला नीला आकाश है, बड़ी बाइंग आ सकती है। पर अगर ओवरऑल आप देखोगे तो ये एक भी सेम आपको वही टाइप की एक चैनल दिख जाएगी यहाँ पे भी, जिस तरीके की आपको निफ्टी में दिख रही थी। तो यहाँ पे भाई ऊपर इस ट्रेड लाइन से ये रेजिस्टेंस ले सकता है समवेयर अराउंड यहाँ पे कहीं पे, तो वो देख के चलना भाई, नीचे से जो ट्रेड लाइन आ रही है ना वहाँ पे रेजिस्टेंस लेगा मार्केट, क्योंकि ये बिल्कुल एक चैनल में चल रहा है, पैरेलल चैनल में, तो वहाँ पे उसको भी ध्यान में रख के चलना है। बाकी इसके अलावा भाई कोर्स पर डिस्काउंट चल रहा है भाई, जो कल वाला कूपन था आज भी कंटिन्यू था, कुछ लोग बोल रहे थे तो, तो यहाँ पे कोर्सेज वगैरह प्लान करना चाह रहे हो तो भाई कंप्लीट ट्रेडर कोर्स प्लान कर सकते हो, कूपन बुक कोड लगा सकते हो H B D T W के बढ़िया मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए। बाकी साढ़े आठ बजे लाइव trading में मिलेंगे कल। लाइक टारगेट रखेंगे वीडियो का भाई पाँच सौ लाइक्स का, सारे लोगों को लाइक कर देना है, और पाँच सौ कमेंट्स का भी टारगेट रखेंगे, तो लाइक करके जाना है, कमेंट करके जाना है, और सब्सक्राइब करना भूल गए हो तो जाके बिल्कुल वो कर देना है। बाकी मिलता है साढ़े आठ बजे कल।